Hello friends, welcome to our YouTube channel Current Study Centre. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को RRB NTPC की जो न्यू रिक्रूटमेंट आने वाली है, न्यू वैकेंसी 2024 की आने वाली है ना, उसके रिगार्डिंग मैं आप लोगों को कंप्लीट डिटेल्स बताने वाला हूं कि आप लोग सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है RRB NTPC भर्ती के लिए, जो भी 2024 के बच्चे की तैयारी कर रहे हैं RRB NTPC, क्योंकि आपका रेलवे का कैलेंडर आ चुका है। अभी आप लोग को स्क्रीन पर सामने प्ले प्ले हो रहा होगा रेलवे का कैलेंडर। आप लोगों को जुलाई से सितंबर के बीच में आप लोग को देखने वाली है भर्ती एनटीपीसी के लिए। एनटीपीसी में दो लेवल होती है और ग्रेजुएट एक अंडर ग्रेजुएट। तो आप लोगों को मैं कंप्लीट डिटेल्स बताऊंगा इस वीडियो में। इस वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा। क्या उसका सिलेबस है, क्या उसका एग्जाम पैटर्न है, क्या उसका सी बी टी वन में है, क्या सी बी टी टू में होता है, document verification, medical, typing test, किसी किस पोस्ट पे टाइपिंग टेस्ट है, किस पोस्ट पे आप लोगों का सी वी ए टी होता है, कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट। तो मैं कंप्लीट डिटेल्स आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ, पूरा फॉर्म ऑनलाइन से लेकर के ज्वाइनिंग तक का। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, और आप लोग ऐसे ही रिलेटेड कोई भी गवर्नमेंट रिलेटेड एग्जामिनेशन का नोटिफिकेशन पाने के लिए या फिर रेलवे भर्ती से कोई अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ RRB NTPC की जो नई भर्ती आने वाली है उसका सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में कि आप लोग का उसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहता है। जब आप लोग फॉर्म ऑनलाइन कीजिएगा, फॉर्म ऑनलाइन से लेकर के आप लोग का ज्वाइनिंग तक किस किस स्टेप से होकर आप लोगों को गुजरना होगा, क्या क्या उसका सिलेक्शन प्रोसेस है, तो मैं आप लोगों को कंप्लीट बता रहा हूँ। देखिए, सबसे पहले आप लोगों का फॉर्म आने वाला है। फॉर्म ऑनलाइन पहला स्टेप में सबसे पहला आप लोग का स्टेप यही रहता है फॉर्म ऑनलाइन का। फॉर्म ऑनलाइन आप लोग का कब से स्टार्ट हो रहा है, तो फॉर्म ऑनलाइन आप लोग का स्टार्ट होगा, ये आप लोग का स्टार्ट होने वाला है जुलाई में, ठीक है। आप लोग का फॉर्म जुलाई में स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। आप लोग सभी बच्चे जुलाई में फॉर्म अप्लाई कर देंगे। अब देखिए, इसका सबसे सेकंड जो इम्पोर्टेंट है ना, वो है क्वालिफिकेशन। इसमें क्वालिफिकेशन क्या रखेगी, आखिर कौन कौन से बच्चे इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि सभी बच्चे के अप्लाई कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, तो मैं देखिए बता रहा हूँ, आप लोग ध्यान से देखिएगा वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, कंप्लीट डिटेल्स बताऊंगा आप लोगों को। और अगर इसके वीडियो को देखने के बाद आप लोग कोई भी डाउट रह जाए ना, बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आप लोग का तुरंत उसका रिप्लाई दूंगा। लेकिन मैं गारंटी देता हूँ आप लोग को इस वीडियो को देखने के बाद से आप लोग का कोई डाउट नहीं रह जाएगा। मैं कंप्लीट ए टू जेड इस वीडियो में जानकारी दूंगा। देखिए क्वालिफिकेशन क्या रहती है, तो क्वालिफिकेशन की मैं बात करूं जब ना, तो क्वालिफिकेशन इसमें ट्वेल्थ बेस पे भी निकलती है, ट्वेल्थ बेस पे भी निकलती है आप लोगों की भर्ती। और उसके बाद जो भी बच्चे ट्वेल्थ पास है वो भी बच्चे इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, और जो भी बच्चे ग्रेजुएशन पास है ना, ग्रेजुएट हैं जी, ठीक है, जो भी बच्चे ग्रेजुएशन पास किए हैं वो भी बच्चे इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, वो भी बच्चे इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मतलब ट्वेल्थ पास वाले भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और ग्रेजुएट वाले भी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आप लोग का इसमें कंडीशन रखा जाता है, ट्वेल्थ पास वाले जो बच्चे वो कुछ पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और ग्रेजुएशन पास पास वाले बच्चे भी कुछ पोस्ट के अप्लाई तो, तो किस किस पोस्ट के लिए आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, ट्वेल्थ वाले किस पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन अप्लाई कर सकते हैं और किस पोस्ट पर टाइपिंग होती है, किस पोस्ट पर टाइपिंग नहीं होती है, तो पोस्ट डिटेल भी मैं आप लोगों को कंप्लीट इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, ठीक है। वीडियो देखने के लिए आगे, आगे उसी उसके बाद है थर्ड स्टेप में आप लोग का होता है क्या चीज़, जो, जो कि एग्जाम होता है। अब देखिए यहाँ पे फर्स्ट स्टेप में आप लोगों का क्या हो गया, आप लोग का फर्स्ट स्टेप में फॉर्म ऑनलाइन कीजिएगा। फॉर्म ऑनलाइन कीजिए के बाद जब फॉर्म आप लोग का ऑनलाइन हो जाएगा तो सेकंड आप लोग का स्टेप रहेगा जो कि एग्जाम का, ठीक है, आप लोग का एग्जाम होगा। और एग्जाम आप लोग का इसमें प्री और मेंस दो एग्जाम होता है, दो सीबीटी होता है, ठीक है। एक पहला सीबीटी वन होगा, दूसरा सीबीटी टू होगा। प्री और मेंस दो आप लोग का एग्जाम होता है। देखिए एग्जाम में मैं बात करूँ तो इसमें पहले सीबीटी वन होगा, ठीक है, सीबीटी वन, ठीक है, और उसके बाद सीबीटी टू होगा, ठीक है। सीबीटी वन की मैं बात करूँ ना तो सीबीटी वन ये सभी बच्चों के लिए कॉमन है, चाहे वो ग्रेजुएशन वाले हों चाहे वो ट्वेल्थ पास वाले हो, दोनों बच्चों के लिए कॉमन है। जो बच्चे आप लोग का ग्रेजुएशन वाला एग्जाम देंगे, जो बच्चे ट्वेल्थ वाले एग्जाम देंगे, दोनों के लिए C B T one common रहता है, एक ही रहता है। लेकिन सी बी टी टू में आप लोग का लेवल का चेंजिंग देखने को मिल जाएगा। सी बी टी टू में क्या होता है ना, ट्वेल्थ पास वालों के लिए अलग सी बी टी टू होता है और ग्रेजुएशन पास वालों के लिए अलग होता है सी बी टी टू। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। और किस पोस्ट के लिए कैसा लेवल होता है, क्या लेवल है, सारा कुछ मैं इस वीडियो में डिटेल्स बताऊंगा आप लोगों को। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ऐसे रिलेटेड नोटिफिकेशन पाने के लिए रेलवे से भर्ती से, ठीक है। चलिए उसके बाद एग्जाम की बात हो गई। एग्जाम अगर पास कर लेंगे तो उसके बाद से आप लोगों को कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यानी कि सी बी ए टी और टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। तो कुछ पोस्ट पे टाइपिंग टेस्ट होती है और कुछ पोस्ट पे आप लोगों का C B A T, A T यानी कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, ठीक है, जो कि आप लोग का लोको पायलट में होता है, या सी बी ए टी जिसे कहते हैं, ठीक है। तो किस पोस्ट पे आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट होगा, किस पोस्ट पे आप लोगों का कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट होगा, तो आप लोगों को मैं इस वीडियो में लास्ट में बताऊंगा आप लोगों को कि क्या चीज़ क्या किस पोस्ट पे होने वाली है, कंप्लीट जानकारी दूंगा आप लोगों को, ठीक है। तो उसके बाद आप लोग देखिएगा, अब देखिए टाइपिंग टेस्ट के लिए ना जो भी जितने भी बच्चे अपीयर होंगे एग्जाम में ना, उनमें से कुछ ही बच्चों को बुलाया जाता है टाइपिंग टेस्ट के लिए। अब टाइपिंग टेस्ट के लिए कितने बच्चों को बुलाया जाता है, तो देखिए जितनी भी आपके जोन में वैकेंसी है ना, जितने भी जोन आप, जैसे मान लीजिए आपने सपोज that आपने किसी जो इलाहाबाद जोन से भरा फॉर्म, चाहे गोरखपुर जोन से, चाहे कोलकाता जोन से, किसी भी एक जोन से आपने फॉर्म भरा, उस जोन में जितनी भी आपकी टोटल भर वैकेंसी है ना, उस वैकेंसी का आठ गुना आप लोगों को ना बच्चे सी बी टी पास करेंगे, जो सी बी टी टू, उसका आठ गुना बच्चे ना आप लोगों को सी बी ए टी या कंप्यूटर एप्टीट्यूड टेस्ट या फिर टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाए जाएंगे, आठ गुना बच्चे, ठीक है। उसके बाद जब इस सभी बच्चों का यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट होगा, उसके बाद सी बी ए टी होगा, उसके बाद से क्या होगा आप लोगों का ना, आप लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा इस सभी बच्चों का, ठीक है। जो भी बच्चे यहाँ से पास करेंगे उन सभी बच्चों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद से क्या होगा, जो भी बच्चे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पास करेंगे उसके अगले ही दिन, ठीक है, क्योंकि रेलवे के देखिए और जितना कुछ मैं आप लोगों को बता रहा हूँ ना, ये अपना सब पर्सनल एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, क्योंकि मेरा सारा कुछ रेलवे में हो चुका है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से लेकर मेडिकल मेरा दो दो बार रेलवे में हुआ है, तो मेरे पास मेडिकल के रिगार्डिंग ना कंप्लीट एक्सपीरियंस आ चुका है मेरे पास, ठीक है। तो आप लोगों को मैं मेडिकल के से रिलेटेड वीडियो ना, पूरा रेलवे का में क्या क्या मेडिकल होता है, मेरा दो दो बार हुआ तो मुझे कंप्लीट एक्सपीरियंस मेरे पास आ चुका है कि रेलवे में मेडिकल कैसे होता है, क्या क्या होता है। तो मैं मेडिकल के रिगार्डिंग ना एक लोग आप लोगों को कंप्लीट डिटेल्स वीडियो लेके आ रहा हूँ, क्योंकि वीडियो थोड़ी वो लंबी होगी, जिस कारण से मैं इस वीडियो में आप लोगों का चर्चा नहीं कर पाऊंगा मेडिकल के रिलेटेड बारे में, ठीक है।
तो मेडिकल से रिलेटेड आप लोग को वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आई बटन पर आप लोग को उस वीडियो का लिंक दिख जाएगा। मैं कुछ ही दिन में, एक दो दिन में थोड़ा वीडियो अपलोड उसका, क्योंकि उसका प्रिपेयर कर रहे हैं और जैसे ही प्रिपेयर हो जाएगा तो सारा कुछ मैं आप लोग को वीडियो फुल मेडिकल के बारे में, चाहे वो एल पी हो गया हो, चाहे वो आप लोगों का लोको पायलट हो जिसको एल पी बोला जाता है, चाहे वो एन टी पी सी हो, चाहे वो ग्रुप डी हो, चाहे वो आप लोगों का ये सारा पोस्ट के लिए मैं आप लोगों को एक मेडिकल टेस्ट के रिगार्डिंग कंप्लीट वीडियो लेके आ रहा हूं। तो उस वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, ठीक है। मेडिकल से रिलेटेड आप लोगों को इन्फॉर्मेशन और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के नेक्स्ट डे ही आप लोग को मेडिकल के लिए भेज दिया जाएगा। मेडिकल आप लोगों का मेडिकल क्राइटेरिया क्या है, मेडिकल स्टैंडर्ड क्या रखा जाता है इसके लिए, किस पोस्ट के लिए क्या है मेडिकल है, इस वीडियो में आप लोगों को आगे बताऊंगा। तब लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा देखने के लिए। और आप लोगों को मैं बता दूं आप लोग को कि अभी आगे मैं इसका मेडिकल से रिलेटेड भी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आप लोग को दूंगा, ठीक है। उसके बाद से देखिए, जब मेडिकल पास हो जाइएगा ना, मेडिकल के पास पास होने के बाद से एक लिस्ट आएगी, पैनल लिस्ट जिसे कहा जाता है, ठीक है। पैनल लिस्ट, पैनल लिस्ट जब आएगा ना आप लोगों का, तो पैनल लिस्ट में उसे पैनल लिस्ट का मतलब होता है कि आप लोग कितने बच्चों को पैनल पे रखा गया है, मतलब कि ज्वाइनिंग के लिए बुलाया जाए। सभी बच्चों का पैनल लिस्ट आता है। पैनल लिस्ट पे जब आप लोग का नाम आ गया समझिए हंड्रेड परसेंट आप लोगों की ज्वाइनिंग हो जाती है। कुछ केस में आप लोग का नहीं हो पाता है, एक दो परसेंट मात्र ऐसा केस होता है कि नहीं हो पाता है, ठीक है। लेकिन आप लोग का जब प्रोविजनल पार्ट पैनल लिस्ट आ जाएगा तो आप लोग का समझिए फाइनल सिलेक्शन हो गया। और उसके बाद आप लोग का ज्वाइनिंग जो भी आप लोग का डिवीजन जो आप लोग का अलॉट किया रहेगा डिवीजन, उस डिवीजन से आप लोग का ज्वाइनिंग लेटर आप लोगों के घर भेज दिया जाएगा। जो भी आप लोग फॉर्म फिलअप करते टाइम पे या फिर जो भी आप लोग का परमानेंट एड्रेस होगा उस एड्रेस पे आप लोग को ज्वाइनिंग लेटर भेज दिया जाएगा पोस्ट से। तो ये मैं आप लोगों को सिलेक्शन अभी प्रोसेस बताया। अब इसके बाद से मैं एक एक टॉपिक पे आप लोगों को सब कुछ दूंगा कि आप लोगों का एग्जाम सिलेबस क्या है, किस पोस्ट का टाइपिंग होती है, किस पोस्ट के लिए टाइपिंग नहीं होती है, कौन सी पोस्ट पे ग्रेजुएशन आप मांगा जाता है, कौन सी पोस्ट पे ट्वेल्थ पास मांगा जाता है, सारा कुछ अभी आगे इस वीडियो में आप लोग को डिस्कस करूंगा, ठीक है। और देखिए एक चीज़ और मैं आप लोग को जानकारी दे दूँ ना आप लोगों को कि यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। मेरा सारा कुछ रेलवे में ये सब हो चुका है, मैं अपना ही एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। जितना भी मैं अभी ये जितना भी मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर किया हूँ। मेरा चैनल पर आप लोगों को सारा कुछ मेरे मेरा से रिलेटेड वीडियो मिल जाएगा, तो आप लोग जाके चाहें तो देख सकते हैं उस वीडियो को, ठीक है। अब देखिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का ये मेरा एक्सपीरियंस आप लोग देख सकते हैं। मेडिकल के रिगार्डिंग में मैं अपने वीडियो बनाया है पहले का, जब मेरा मेडिकल हुआ था तो उससे भी रिलेटेड आप लोग वीडियो देख सकते हैं चाहे तो। लेकिन मैं अपनी न्यू वीडियो लेकर आ रहा हूँ, जो भी भर्ती नई भर्ती के लिए तैयारी कर रहे हैं उन सभी बच्चों के रेलवे मेडिकल से रिलेटेड नई भर्ती का मैं नोटिफिकेशन का जो कि है लेके आ रहा हूँ नया कि मेडिकल टेस्ट कैसे होता है, कंप्लीट डिटेल्स बताऊंगा उसमें। तो चलिए मैं आप लोग को एक एक करके बताता हूं कि किस पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन मांगा जाता है, किस पोस्ट के लिए आप लोग का ट्वेल्थ पास मांगा जाता है, किस पोस्ट के लिए आप लोग का टाइपिंग टेस्ट होती है, किस पोस्ट के लिए टाइपिंग टेस्ट नहीं होती है। और उसके बाद से मैं आप लोगों को बताऊँगा इसका सिलेबस के बारे में कि इसका सिलेबस क्या है, ठीक है। तो चलिए वीडियो में बने रहिए, आगे मैं आप लोग को बता बताता हूँ।
तो देखिए मैंने ये चीज़ आप लोग का RRB NTPC का ना नोटिफिकेशन डाउनलोड करके रखे हैं और इसमें मैं आप लोग को दिखाता हूँ कि किस पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन मांगी जाती है और किस पोस्ट के लिए ट्वेल्थ पास वाले फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पे बात करूँ, देखिए details of vacancies at glance, उसके बाद देखिए अंडर ग्रेजुएट, अंडर ग्रेजुएट का मतलब होता है कि ट्वेल्थ पास, ठीक है, ग्रेजुएशन से अंदर अंडर वाले, ठीक है। Post with minimum education qualification of twelfth, देखिए यहाँ पे ट्वेल्थ प्लस टू स्टेजेस और its equivalent exam and age between eighteen to thirteen year, ठीक है। देखिए मतलब ये बताने का ये अर्थ है ना यहाँ पे कि आप लोगों को जो भी यहाँ पोस्ट दी गई है ना, इन सभी पोस्ट के लिए, किस किस पोस्ट के लिए, junior clerk cum typist post के लिए, उसके बाद से अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट के लिए, उसके बाद से जूनियर टाइम कीपर के लिए, उसके बाद से ट्रेन क्लर्क के लिए, उसके बाद कमर्शियल कम टाइप जो commercial commercial cum ticket clerk होता है इसके लिए, इस पा इस पाँच पोस्ट के लिए ना आप ट्वेल्थ पास हैं अगर ना तो आप इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। और इसकी लेवल क्या है, इस लेवल टू और लेवल थ्री की पोस्ट है, भर्ती है, ठीक है। यानी कि कहने का अर्थ ये है कि आप लोग अगर लेवल ट्वेल्थ पास है ना तो ट्वेल्थ पास वाले लेवल टू और लेवल थ्री इन दो पोस्ट के लिए आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, ट्वेल्थ पास वाले। और इसके लिए क्वालिफिकेशन मैंने बता दिया ट्वेल्थ पास, और एज लिमिट जो रखी जाती है ना, एज लिमिट, वो एज लिमिट आप लोग को रखी जाती है अठारह से तीस साल, ठीक है। इस पोस्ट के लिए आप लोग को होती है अठारह से तीस साल के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आप लोग अगर ओबीसी से हैं तो ओबीसी वालों को तीन साल की छूट मिलती है। अगर आप लोग एससी एसटी से हैं तो एससी एसटी का आप लोगों को पाँच साल की छूट मिलती है। तो ये एज रिलैक्सेशन देखने को मिल जाता है। बाकी नॉर्मल एज जनरल वाले अठारह से तीस साल एज रखी जाती है इस पर, ठीक है, जो भी ये रखा गया है। अब देखिए ये तो हो गई ट्वेल्थ पास वाली, और ग्रेजुएशन पोस्ट पे कितनी भर्ती आती है देखिए। और इन इनमें एक और चीज़ मैं बता दूँ कि इसका मेडिकल स्टैंडर्ड क्या है, तो ट्वेल्थ पास वालों के लिए मेडिकल स्टैंडर्ड ना, जो ट्रेन क्लर्क है उसके लिए बस ए थ्री मेडिकल स्टैंडर्ड मांगा जाता है। बाकी कमर्शियल कम जो कि कम टिकट क्लर्क है उसके लिए बी टू मांगा जाता है, जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट के लिए सी टू मांगा जाता है, अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट के लिए सी टू मांगा जाता है, जूनियर टाइम कीपर के लिए सी टू मांगा जाता है। तो इन सभी पोस्ट के लिए सी टू मेडिकल स्टैंडर्ड होना चाहिए होना चाहिए, बाकी के लिए ए थ्री होना चाहिए, ठीक है। तो मैं आप लोग को ये भी बता दूंगा। और मेडिकल से रिगार्डिंग मैं कंप्लीट डिटेल्स वीडियो आप लोग को लेके आऊँगा, तो आप लोग उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो को देखने के लिए। अब देखिए मैं आगे दिखा दे रहा हूँ ग्रेजुएशन वालों के लिए क्या मांगी जाती है। तो ग्रेजुएशन वालों के लिए graduate post with minimum educational qualification of a university degree और its equivalent and age limit अठारह से तैंतीस। मतलब कि आप लोग ये जो भी बच्चे ग्रेजुएशन पास है ना, ग्रेजुएशन पास वालों के लिए ये सभी पोस्ट पे अप्लाई कर सकते हैं। कौन कौन सी पोस्ट है तो देखिए ट्रैफिक असिस्टेंट हो गया, गुड्स गार्ड हो गया, जो गुड्स गार्ड होते हैं ट्रेन के जो लास्ट में होता है मालगाड़ी हो गई उसके लास्ट में होता है जो गुड्स गार्ड उनको कहा जाता है। उसके बाद तीसरा नंबर पर आ गया senior commercial cum ticket clerk हो गया। उसके बाद से चौथा नंबर पर सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट हो गया। पाँचवें नंबर पर हो गया आप लोग का जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट हो गया। उसके बाद से सीनियर टाइम कीपर हो गया। उसके बाद से कमर्शियल अप्रेंटिस हो गया। उसके बाद स्टेशन मास्टर हो गया। इन सभी पोस्ट के लिए आप लोगों का ग्रेजुएशन पास होना चाहिए, ठीक है, ग्रेजुएशन पास। अगर आप लोग ग्रेजुएशन पास है तो इन सभी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें इसका लेवल जो होता है ना, लेवल में बात करूँ, देखिए ट्वेल्थ वालों के लिए क्या था लेवल, ट्वेल्थ वालों का लेवल था टू, देखिए मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ एक बार और ट्वेल्थ वालों के लिए क्या था। देखिए ट्वेल्थ वालों के लिए था लेवल टू और लेवल थ्री था, लेकिन यहाँ पे ग्रेजुएशन वालों के लिए क्या है, ग्रेजुएशन वाले लेवल थ्री को हो गया, लेवल थ्री को छोड़ करके बाकी सब अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि थ्री मैं दिखा दे रहा हूँ आप लोग आगे आप लोग को, थ्री के अलावा फोर, फाइव और सिक्स, इन तीन पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन वाले अप्लाई कर सकते हैं। और मैं आप लोग की एक और जानकारी दे दूँ ना, आप लोग का अभी स्क्रीन पे प्ले हो रहा होगा कैलेंडर, इस कैलेंडर में आप लोग देखिए कि देख सकते हैं कि दोनों वैकेंसी इस बार की ना, जो ग्रेजुएशन लेवल पे है और जो अंडर ग्रेजुएट लेवल पे है, दोनों भर्ती अलग-अलग देखने को मिलेगी। जैसे कि लेवल टू और थ्री भर्ती एक अलग देखने को मिल रही है और level four, level five, level six जो कि अंडर ग्रेजुएशन पोस्ट पे आती है, ये भर्ती आप लोग को अलग देखने को। तो इस बार शायद बहुत बवाल हुआ था दो हज़ार उन्नीस की भर्ती में, तो इसके कारण हमको लग रहा है ये अलग अलग भर्ती आएगी, ठीक है। तो ये अब देखने को मिलेगा आप लोगों का फाइनल नोटिफिकेशन में कि कैसा क्या कुछ रह रहा है, ठीक है। तो ये तो मैंने बताया आप लोगों को कि किस पोस्ट के लिए ट्वेल्थ है, किस पोस्ट के लिए ग्रेजुएशन है, और इसका मेडिकल स्टैंडर्ड ए टू मांगा जाता है और सी टू मांगा जाता है, ठीक है। उसके आगे मेडिकल स्टैंडर्ड दे रखा है, आप लोग देख सकते हैं। और पे लेवल देख सकते हैं आप लोग, पे लेवल क्या है, पैंतीस हज़ार चार सौ पे लेवल है यहाँ पे, यहाँ पे पैंतीस हज़ार चार सौ होता है स्टेशन मास्टर के लिए, कमर्शियल कम जो अप्रेंटिस होते हैं उन सभी के लिए। और आगे देखिए मैं आप लोग को बता देता हूँ कि किस पोस्ट के लिए टाइपिंग होती है और किस पोस्ट के लिए टाइपिंग नहीं होती है, तो मैं आगे उस वीडियो में आप लोगों को दिखा रहा हूँ, देखिए चलिए। तो देखिए ये मैं आप लोगों को लेके आ गया हूँ कि किस पोस्ट के लिए टाइपिंग टेस्ट होती है और किस पोस्ट के लिए टाइपिंग टेस्ट नहीं होती है। मैं आप लोगों को डिटेल बता दूँ कि ट्वेल्थ पास वाले जो भी बच्चे हैं ना, उन वो सभी बच्चों के लिए टाइपिंग टेस्ट किस पोस्ट के लिए होती है। तो देखिए जो भी बच्चे ट्वेल्थ पास वाले ना, यानी कि लेवल टू, ट्वेल्थ पास वालों के लिए लेवल टू और लेवल थ्री होता है, ठीक है। मतलब ये जो यहाँ तक भर्ती है ना, ये इसके ऊपर की भर्ती ये ट्वेल्थ पास वालों के लिए है, ठीक है। ये जो भर्ती है इस ट्वेल्थ पास वालों के लिए भर्ती है। और ट्वेल्थ पास वालों में कौन कौन सी भर्ती है जो आप अप्लाई कर, देखिए मैं डिटेल्स आप लोगों के बारे में बता दे रहा हूँ अच्छे से। ये जो भर्ती है ये बच्चे यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ठीक है, लेवल टू और लेवल थ्री ये ट्वेल्थ पास वालों के लिए होती है, ठीक है। और इसमें जूनियर जो कि क्लर्क कम टाइपिस्ट है, ये वाली पोस्ट, इसके लिए टाइपिंग टेस्ट होता है। उसके बाद अकाउंट क्लर्क कम टाइपिस्ट जो दूसरी नंबर की पोस्ट है, लेवल टू की भर्ती है, इसके लिए भी टाइपिंग टेस्ट होता है। उसके बाद जूनियर, देखिए जूनियर टाइम कीपर है, लेवल टू की भर्ती है, इसके लिए भी टाइपिंग टेस्ट होता है। उसके बाद ट्रेन क्लर्क और कमर्शियल कम टाइपिस्ट, इसके लिए टाइपिंग टेस्ट नहीं होती है। देख सकते हैं आप लोग, इसके आगे कुछ नहीं है, मतलब टाइपिंग टेस्ट नहीं होती है। लेकिन आप लोगों को इसके लिए ना, ये जो लेवल थ्री की पोस्ट है ना, इसका एक एग्जामिनेशन जो कि सी बी टी टू अलग होगा, और बाकी इन तीनों पोस्ट का लिए सी बी टी टू एक साथ होगा। जैसे कि अगर एक साथ कोई बच्चे इसमें ये है ना पोस्ट पे अप्लाई किया हुआ, तो उसके लिए सी बी टी टू एक अलग होगा और उसके बाद सी बी टी लेवल थ्री के लिए सी बी टी अलग होगा। क्योंकि जितने इसमें लेवल है ना, देखिए फाइन अभी सी बी टी टू जब अभी मैं आप लोगों को सिलेबस के बारे में डिस्कस करूँगा ना, उस टाइम पे मैं आप लोगों को बताऊँगा कि C B T level wise कैसे इसमें क्या एग्जाम होता है, ठीक है।
तो देखिए ये मैंने बताया आप लोगों का कि ट्वेल्थ पास वालों के लिए किस किस पोस्ट पे टाइपिंग टेस्ट है, किस किस पोस्ट पे टाइपिंग टेस्ट नहीं है। अब मैं आगे ग्रेजुएशन वालों का बताता हूँ। देखिए तो ग्रेजुएशन वालों के लिए कि जो ये भर्ती सारी दिख रही है ना, जो ट्रैफिक असिस्टेंट आप लोगों को दिख रहा है यहाँ से, देखिए यहाँ से मैं आप लोगों को दिखा दे रहा हूँ, जो ट्रैफिक असिस्टेंट की पोस्ट दिख रही है, देखिए यहाँ से मैं आप लोगों को एक बार दिखा दे रहा हूँ अच्छे से। देखिए ये जितनी आप लोगों की पोस्ट दिख रही है ना, ये चीज़, ये सभी पोस्टों पे ना कि किस किस पे टाइपिंग टेस्ट है, किस किस पे कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट है। देखिए ट्रैफिक असिस्टेंट की जो भी पोस्ट होती है ना, ये लेवल फोर की पोस्ट आती है, ग्रेजुएशन के अंडर आती है। जो भी बच्चा ग्रेजुएशन पास है उसी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें क्या होता है कि कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, यानी कि सी बी ए टी होता है, ठीक है, सी बी टी होती है, इसमें टाइपिंग टेस्ट नहीं होती है। बाकी गुड्स गार्ड और senior commercial clerk cum typist, जो कि सीनियर कमर्शियल क्लर्क जो कि है, और उसके बाद टिकट क्लर्क है, इस लेवल फाइव की पोस्ट है, और गुड्स गार्ड लेवल फाइव की पोस्ट है। इन दोनों पोस्ट के लिए ना ही टाइपिंग टेस्ट होती है और ना ही कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, ठीक है। उसके बाद से आप लोगों की आ गई, यहाँ पे देख सकते हैं कि senior clerk cum typist level five की पोस्ट है, इसके लिए टाइपिंग टेस्ट होता है। Junior account assistant cum typist level five की पोस्ट है, इसके लिए टाइपिंग टेस्ट होता है। सीनियर टाइम कीपर, इसके लिए टाइपिंग टेस्ट होता है। उसके बाद से कमर्शियल अप्रेंटिस लेवल सिक्स की पोस्ट है, इसके लिए, लिए कुछ भी नहीं होता है। उसके बाद स्टेशन मास्टर, स्टेशन मास्टर के लिए सी बी ए टी होता है, आप लोग देख सकते हैं सी बी ए टी। जो भी स्टेशन मास्टर के पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे ग्रेजुएशन वाले बच्चे, उन सभी के बच्चों का एक सी बी ए टी होता है, उनको टाइपिंग टेस्ट नहीं देना होगा, सी बी ए टी देना होगा, ठीक है। तो ये मैं आप लोगों को बताया कि किस पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशन रखी गई है और किस पोस्ट के पे टाइपिंग टेस्ट है और किस पोस्ट पे आप लोगों का कि कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट है। तो ये मैं आप लोगों को कंप्लीट जानकारी दिया हूँ। अगर इसके बाद भी आप लोगों का कोई डाउट रह जाए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं तुरंत उसका रिप्लाई दूंगा आप लोगों को। अब चलिए मैं आप लोगों को बताता हूँ कि सी बी टी वन और सी बी टी टू में सिलेबस उसका क्या है, क्या उसका एग्जाम पैटर्न है, ठीक है, मैं सारा कुछ उस पर डिस्कस करूँगा। तो चलिए मैं आगे आप लोगों को अपने बोर्ड पर लेकर चलता हूँ। तो देखिए अभी मैंने आप लोगों को बताया पीछे कि किस पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशन है, किस पोस्ट के लिए क्या टाइपिंग टेस्ट होती है। और टाइपिंग टेस्ट में आप लोगों को एक चीज़ में मैंने वहाँ पे नहीं बताया था, जो कि बोर्ड पे मैं बता दे रहा हूँ। टाइपिंग टेस्ट के लिए जो आपकी स्पीड होनी चाहिए ना, वो आपकी स्पीड होनी चाहिए, मैं आप लोग साइड में इधर मैं बता दे रहा हूँ, थर्टी वर्ड पर मिनट आप लोग की स्पीड होनी चाहिए, ठीक है। थर्टी वर्ड पर मिनट आप लोग की स्पीड होनी चाहिए, वो भी इंग्लिश के लिए, ठीक है, इंग्लिश के लिए। अगर आप लोग हिंदी में टाइपिंग कीजिएगा ना, तो हिंदी के लिए टाइपिंग आप लोगों को पच्चीस वर्ड पर मिनट होनी चाहिए आप लोगों को, ये हिंदी के लिए, ये हिंदी के लिए टाइपिंग स्पीड होती है, ठीक है। तो आप लोग इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। टाइपिंग आप लोग अगर या दोनों में से किसी एक लैंग्वेज में करें, या तो हिंदी में कीजिए या तो इंग्लिश में कीजिए। अगर इंग्लिश में कीजिएगा तो आप लोग इंग्लिश में थर्टी वर्ड पर मिनट यानी कि तीस वर्ड पर मिनट टाइपिंग करना होगा। अगर आप लोग इंग्लिश में हिंदी में कीजिएगा तो आप लोग पैंतीस वर्ड जो कि पच्चीस वर्ड पर मिनट टाइपिंग करना होगा, ठीक है। तो आप लोग ये टाइपिंग स्पीड का देख लीजिएगा।
अब मैं आगे आप लोगों को बताने वाला हूँ इस वीडियो में कि आप लोगों की क्या सिलेबस है, क्या एग्जाम पैटर्न है उसका, ठीक है। मैं आप लोगों को एक चीज़ और जानकारी दे दूँगा कि इस सिलेबस और एग्जाम पैटर्न के रिगार्डिंग में एक संपूर्ण वीडियो कि किस किस चैप्टर से पूछा जाता है कि सिलेबस, मान यहाँ पर मैं एग्जाम पैटर्न बता दिया, क्या उसका सिलेबस है, किस चैप्टर से पूछा जाता है, एक अलग से वीडियो मैं आप लोगों को बनाऊंगा कि क्या सिलेबस है, कि या किस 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 पार्ट से क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे कि मैथ में होगा तो मैथ में किस किस टॉपिक से पूछ रहा है, रीजनिंग में किस किस टॉपिक से पूछ रहा है, एक सेपरेट वीडियो में बता बनाऊंगा आगे आप लोगों को, ठीक है। तो उस वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए आप लोग बता दूं मैं कि मैं जो भी इसका एग्जाम की मैं बात करूँ, एग्जाम इसका दो सीबीटी होता है, एक सीबीटी वन होता है, एक सीबीटी टू होता है, ठीक है। सीबीटी वन सभी बच्चों को देना होता है, सीबीटी टू भी सभी बच्चों को देना होता है, बस वहाँ पे लेवल अलग हो जाता है, यहाँ पे सबके लिए कॉमन होता है। देखिए जो सीबीटी वन के एग्जाम पैटर्न के सिलेबस की मैं बात करूँ ना, तो देखिए आप लोगों को पूछा जाता है कि रीजनिंग, रीजनिंग से मैं बात करूँ तो रीजनिंग का आप लोगों का तीस क्वेश्चन रहता है, तीस मार्क्स का रहता है, ठीक है। तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स का रहता है, ठीक है। रीजनिंग की, रीजनिंग की मैं बात करूँ तो रीजनिंग में तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स का। मैथ का वही बात करूँ मैं मैथ में, तो मैथ में आप लोग का तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स का रहता है, ठीक है। वहीं आप लोग का जनरल अवेयरनेस की बात करूँ तो मैं, तो जनरल अवेयरनेस में चालीस क्वेश्चन हो जाता है और चालीस मार्क्स का होता है। इस प्रकार से आप लोगों का टोटल हंड्रेड क्वेश्चन हो जाते हैं और हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स के हो जाते हैं, यानी सौ नंबर का होता है। और आप लोगों को मैं बता दूँ कि इस सौ क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जो टाइमिंग दी जाती है ना, वो नब्बे मिनट की टाइमिंग दी जाती है, ठीक है। तो आप लोगों को सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स का और नब्बे मिनट टाइम, यानी कि डेढ़ घंटे का टाइम दिया जाता है। और इसमें आप लोगों का निगेटिव जो मार्किंग होती है, जो निगेटिव मार्किंग आप लोगों को मैं बता दूं, निगेटिव मार्किंग क्या रहती है, तो निगेटिव मार्किंग आप लोगों की वन बाई थर्ड रहती है, ठीक है। तो आप लोग इस बात का ध्यान रखिए। वन बाई थर्ड का मतलब होता है कि तीन क्वेश्चन अगर अगर आप लोग गलत कीजिएगा ना तो आप लोगों का एक नंबर कट जाएगा, ठीक है। अगर आप लोग वहीं एक क्वेश्चन सॉल्व कीजिएगा, अगर सही कीजिएगा तो आप लोग एक क्वेश्चन के लिए आप लोग को एक नंबर मिल जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ का आप लोग को ध्यान रखिएगा विशेषकर से, ठीक है। निगेटिव आप लोग की वन बाई थर्ड होती है और उसके बाद से आप लोगों का तीन क्वेश्चन गलत कीजिएगा तो एक क्वेश्चन एक नंबर आप लोग का कट जाएगा। अगर आप लोग एक क्वेश्चन सही कीजिएगा तो एक नंबर मिलेगा। तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिएगा। अब मैं बात करता हूँ सी बी टी टू की। सी बी टी टू में एग्जाम पैटर्न और सिलेबस क्या होता है, तो आगे मैं डिस्कस करता हूँ सी बी टी टू के लिए, ठीक है। चलिए आप लोग देखिए वीडियो, वीडियो को, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं इस चैनल पर संपूर्ण मेडिकल के रिगार्डिंग एक वीडियो लेके आ रहा हूं। क्या उसका वीडियो रहता है, वो चाहे वो ग्रुप डी, एएलपी, एनटीपीसी सभी भर्तियों के लिए रहेगी कॉमन, क्योंकि मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। मेरा रेलवे में दो दो बार मेडिकल हो चुका है, कैसा क्या कुछ होता है, मेरे पास कंप्लीट एक्सपीरियंस आ चुका है रेलवे का। तो मैं अगर आप लोगों को कोई भी डाउट रहे ना, अगर इस चीज़ से रिलेटेड कोई भी डाउट, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं तुरंत आप लोग को रिप्लाई दूंगा। चलिए मैं सी बी टी टू का डिटेल्स बताता हूँ कि सी बी टी टू में आखिर में एग्जाम पैटर्न क्या होता है, उसका क्या क्या होता है। तो देखिए मैंने अभी आप लोगों को सी बी टी टू के वन के बारे में बताया, अब सी बी टी टू का, सी बी टी टू का क्या होता है देखिए सारा कुछ मैं बताता हूँ आप लोगों को डिटेल। देखिए सी बी टी टू में क्या होता है ना CBT two में सिलेबस और एग्जाम पैटर्न जो सीबीटी वन में रहता है वही सीबीटी टू में होता है। यहाँ पे क्या होता है आप लोगों का बस क्वेश्चन की संख्या बढ़ जाती है और टाइमिंग वही रहती है। देखिए क्या होता है, रीजनिंग के लिए आप लोगों को ना, रीजनिंग के लिए आप लोगों को पैंतीस क्वेश्चन मिलता है और पैंतीस मार्क्स का होता है, ठीक है। वही आप लोगों का मैथ का, मैथ का पैंतीस क्वेश्चन पैंतीस मार्क्स का होता है, ठीक है। और आप लोग का जनरल अवेयरनेस का ना, जनरल अवेयरनेस का पचास क्वेश्चन होता है, पचास मार्क्स का होता है। और इस प्रकार टोटल एक सौ बीस क्वेश्चन हो जाते हैं। एक सौ बीस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप लोग कितने मिनट मिलते हैं, एक सौ बीस क्वेश्चन को लिए सॉल्व करने के लिए आप लोग को एक सौ बीस मार्क्स मिलता है और टाइमिंग नब्बे मिनट यानी कि डेढ़ घंटे ही टाइमिंग आप लोगों की रहती है, ठीक है। इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है, डेढ़ घंटे। और इसमें निगेटिव मार्किंग में बात करूँ, निगेटिव मार्किंग क्या रहती है, तो देखिए निगेटिव मार्किंग की मैं बात करूँ तो देखिए निगेटिव मार्किंग इसकी रहती है ना, आप लोगों को मैं बता देता हूँ वन बाई थर्ड, वही जो C B T two one में थी वही सी बी टी टू में भी रहेगी निगेटिव मार्किंग। मतलब कि तीन क्वेश्चन अगर आप लोग गलत कीजिएगा तो आप लोग का एक नंबर कट जाएगा, एक क्वेश्चन सही कीजिएगा तो आप लोग का एक नंबर मिल जाएगा, ठीक है। इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। और डिटेल वीडियो में एग्जाम पैटर्न और सिलेबस के रिगार्डिंग, एग्जाम पैटर्न और सिलेबस के रिगार्डिंग इसका डिटेल वीडियो मैं आप लोगों को लेके आ रहा हूँ जल्द ही आप लोग अपने चैनल पर, इस चैनल पर। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा कि किस किस टॉपिक से क्या पूछा जाता है, कितना टॉपिक से किसको पूछा जाता है, कौन कौन चैप्टर है, क्या पैटर्न है, ये होता है, ठीक है। अब इसके बाद से अगर मैं बात करूँ एग्जाम पैटर्न और सिलेबस का ये बारे में तो डिस्कस कर लिए, ठीक है। अब इसके बाद से आती है बात ना आप लोगों की मेडिकल से रिलेटेड और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिलेटेड, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल की रिगार्डिंग मैं बात करूँ ना, तो मेडिकल से मैं आप लोग को बता दूँ क्योंकि आप लोगों का एग्जाम हो जाएगा तो इसके बाद से सिलेबस हो गया, मैं सारा कुछ ऊपर बताया हूँ। अब इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मेडिकल बचता है, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मेडिकल, तो मेडिकल से रिकॉर्डिंग मैं आप लोगों को एक वीडियो कंप्लीट लेके आऊँगा अपने इस चैनल पर, तो उसको भी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आप लोग को बहुत जरूरी एक चीज़ मैं बता दूँ कि आप लोगों को लगती है सेंट्रल गवर्नमेंट की कास्ट सर्टिफिकेट, और सेंट्रल गवर्नमेंट अगर आप लोग S C S T O B C से हैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट की कास्ट सर्टिफिकेट लगता है। सेंट्रल गवर्नमेंट की कास्ट सर्टिफिकेट कैसे बनती है उसके लिए मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर किया हूँ। ऑलरेडी मैं अपने चैनल पर दो वीडियो बना रखा हूँ, अभी आई बटन पर आप लोगों को लिंक दिख रहा होगा या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप लोगों को लिंक दिख जाएगा, और या फिर मेरे चैनल के एंड में भी आप लोगों को उसका वीडियो का लिंक मिल जाएगा। आप लोग का सेंट्रल गवर्नमेंट कास्ट सर्टिफिकेट आप लोग कैसे बनती है, तो कंप्लीट वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर किया हूँ। आप लोग चाहे तो उस वीडियो को देख सकते हैं। अगर आप लोग कोई डाउट रहे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। एक चीज़ मैं आप लोग को जानकारी दे दूँ कि मेडिकल से और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद से आप लोग की आती है पैनल लिस्ट। पैनल लिस्ट का मतलब ये होता है कि आप लोग की ज्वाइनिंग, जो भी उस पैनल लिस्ट में नाम रहेगा जिस भी बच्चे का नाम, उस बच्चे का ज्वाइनिंग हो जाता है, ठीक है। और ज्वाइनिंग उस जो भी डिवीजन मिला रहता है उस डिवीजन से बाई पोस्ट बच्चे का एड्रेस पे भेज दिया जाता है उसका ज्वाइनिंग लेटर, ठीक है। तो ये मैंने वीडियो आप लोगों को बताया कंप्लीट, मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर किया हूँ। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिगार्डिंग आप लोग मेरा आई बटन पर भी आप लोग देख सकते हैं, वीडियो का लिंक दिख रहा होगा, उस पर मेरा एक्सपीरियंस देख सकते हैं। और वीडियो हॉल के साथ मैंने उस वीडियो का रिकॉर्डिंग किया है, तो आप लोग संपूर्ण जानकारी मैंने आप लोग इस वीडियो में दिया कि एनटीपीसी में फॉर्म ऑनलाइन से लेकर के ज्वाइनिंग तक आप लोग किस किस स्टेप से होकर गुजरिएगा, क्या क्या रहता है इसका सिलेक्शन प्रोसेस, क्या कुछ कैसे होता है, सारा कुछ मैंने आप लोग अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आप लोग के साथ शेयर किया हूँ। अगर आप लोग अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और ऐसे ही रिलेटेड कोई भी एग्जामिनेशन का नोटिफिकेशन हो गया, कोई भर्ती से रिलेटेड कोई इंपॉर्टेंट नोटिस हो गई, या फिर कोई जानकारी हो गई, सारा कुछ मैं अपने चैनल पर प्रोवाइड कराया करता हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए वीडियो का यहीं पे एंड करते हैं। Thanks for watching.